में हम लोग crank generator बनाएं जैसे हम लोग LED जलाएं जाए एक रहे खातिर अपने के दूग को ताकतवर Neopdenum magnet लगी insulated copper wire लगी और बाकी समान लगी पहले दूग को पूरान cd ले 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 और फिर बीच में rubber डालके सेंविच कर दें आप लोग देख सकें जा कईसे cd के दूनों साइड washer लगा ले अब एस cd के लकड़ा के stand पर लगा ले जिम में हम लोग स्क्रू लगाएं जैतनी उचाई पर जिपर हम लोग cd लगाएं जा ए स्क्रू में हम लोग swing machine वाला धागा लपेटे वाला एक गोल ह लगा दें ध्यान दें कि पूली आपन आराम से स्मूथ घूमे के चाहिए नट ज्यादा टाइट ना करें तो पूली ना घूमी अब एक पीवी सी पाइप लेके उमें आमने सामने खड़ा कर लें और उमें दूग और रिफिल का हिस्सा टाइट घुसा लें आप लोग दे दें आप लोग देख सकेंगे कि कैसन दिखा था हुए अब यह रबर के दूनों हिस्सा पर एक एक गो मैगनेट रख लें मैगनेट ताकतवर हँए यह लिए ही चिपक जाई लोग पर लोग देख सकेंगे जाई आराम से घूमे लें में अब एक गो तीस गेज मोटा थार का दूनों फेर के घिस लें ताकि उहां से इंसलेशन निकल जाए एक और बाद आपन कॉइल तैयार होEven하겠습니다 कॉइल के धुनों खाली तार पे एक गो LED लगा लें LED का दूनों हिस्सा थार के एक एक गो इस्सा में लगी अब एक गो रॉबर का मोटा हिस्सा लेके कॉइल के एग और रिफिल के अंदर ओके डाल दें अब यह पूरा हिस्सा लेके लकड़ा के स्टेंड पे उपर एगो खड़ा में डाल दें देख सके नहीं जा कैसे यह हिस्सा आराम से घुमें के चाहिए और अपर दूसरे छोड़ पर हम लोग पुली लगा दें जा पूरा सिस्टम क पाइसन दिखेला यही तस्वीर में हम लोग देख सके नहीं जा आप एगो छोट पुली उपर लगाई लेके बाद एगो रबर से छोट और बड़ पुली के जोड़ लें आईसन के लेके बाद आपन जनरेटर तयार हवे यह तयार भई लेके बाद अब हम लोग सीडी के आपन रिफिल हवे जब हम लोग घुमाएं जाता आप लोग देख सके नहीं जाकी टे लकड़ा के नीचे लगलवे लेडी जलत हवे हवे न बहुत है अच्छा चीज